जय हिंद साथियों, आप सभी का ग्रेट वेलकम है Army Tayari dot in YouTube channel पर। यहाँ पर आज मैं बताने वाला हूँ आप सभी के लिए कि यहाँ पर जो भर्ती आई हुई है इंडियन आर्मी में लड़कियों के लिए, यानी कि जो गर्ल्स आर्मी भर्ती है वुमेन मिलिट्री पुलिस की 2021-2022 की, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इसमें आपको फॉर्म भरना चाहिए या फिर नहीं भरना चाहिए। और ये मैं आपको कोई भी हवा में बात नहीं करूँगा, पूरा आपको बता दूँगा कि आपको फॉर्म भरना है या फिर नहीं भरना, और भर रहे हैं तो क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर मांगा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जितने भी फॉर्म भरने का सोच रहे हैं उसमें से हो सकता है कि आपका 80% जो लड़कियाँ हैं उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए, या फिर आपका फॉर्म वहाँ पर जाएगा लेकिन आपको वहाँ पर कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, आपको वहाँ पर रिजेक्ट ही कर दिया जाएगा। क्यों कर दिया जाएगा? क्योंकि अगर आप यहाँ पर देख रहे होंगे तो इसके बारे में इस पीडीएफ में अगर आपने देखा होगा जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया जिसमें हमने वीडियो तो पहले बना दिया है, इसके बारे में आप डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर सकते हैं, पूरा डिटेल वाइज वीडियो हमने दे दिया है, उससे आप ज़रूर से देख लें। चलिए यहाँ पर उससे पहले आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा के जरूर से रख ले। यहाँ पर जो भर्ती आई है इस बार लड़कियों की, उसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मात्र 100 पोस्ट पर लड़कियों की भर्ती आई है। इससे पहले भी लगभग 101 पोस्ट पे आई थी, उससे पहले भी 100 पोस्ट पे आई थी, तो ऐसे ही 100 या 99 के पोस्ट पर भर्ती आती रहती है। और मैं आपको बता दूँ कि जब ये पहली बार भर्ती आई थी तो इसमें जो कट ऑफ गया था, यानी कि कट ऑफ का मतलब यहाँ पर ये है कि जब आप इस फॉर्म को भरते हैं तो उसके बाद आपको एक कट ऑफ पास करना होता है, यानी कट ऑफ उसके बाद जनरेट होता है जिसको आपको क्वालिफाई करना होता है, तभी आप इसके लिए रैली में जा सकते हैं, तभी आप इसके बाद यहाँ पर मेडिकल और तभी उसके बाद एग्जामिनेशन होता है। यानी कि सबसे पहले आपको फॉर्म भरना है, उसके बाद कट ऑफ आएगा और कट ऑफ के बाद ही आगे कुछ आपका प्रोसेस बढ़ेगा। कट ऑफ आपका जो होता है वो टेंथ का जो सर्टिफिकेट यानी कि जो टेंथ का मार्कशीट है उसमें आपका टोटल जो परसेंटेज आया उसी के आधार पर बनता है। अगर यहाँ पे आप समझेंगे नॉर्मल भाषा में तो यहाँ पर आपका अगर मान लीजिए कि आपने टेंथ का सर्टिफिकेट में आपका जो है यहाँ पर टेंथ के मार्कशीट में आपका जो है यहाँ पर अस्सी नंबर आया था, तो आपका वहाँ पर अस्सी नंबर आपका हो गया। और बहुत सारे लोगों का साठ नंबर आया हो, किसी का फोर्टी फाइव नंबर आया हो, किसी का हो सकता है कि सत्तर हो, किसी का नब्बे हो, किसी का सौ भी हो सकता है। तो उस हिसाब से यहाँ पर जो है कटअप बनेगा। और अगर मैं बताऊँ कि पिछले साल यानी कि पिछले साल जो भर्ती आई थी उसमें जो कटअप गया था वो लगभग 85 गया था, और उससे पहले जो यहाँ पर भर्ती आई थी उसमें जो कटअप गया था वो 86 के लगभग चला गया था। यानी कि आपका 85 86 के लगभग इस साल भी ही रहेगा। हो सकता है कि एक दो आगे भी हो जाए या फिर एक दो पीछे भी हो जाए, क्योंकि इस बार जो है टेंथ का एग्जामिनेशन कैंसिल हो गया था, हो गया है, उस केस को भी देखा जा सकता है, या फिर बहुत सारे केसेस है, तो डिपेंड करता है ये सारा सिचुएशन। लेकिन फिर भी आपको मोटा मोटी मान के चलना है कि जो परसेंटेज कट ऑफ होगा वो 80 से ऊपर, और मेरा तो मानना ये है कि पर्सनली जो लास्ट मैंने दो बार देखा है उसमें आपको जो 85 से ऊपर या फिर 85 कट ऑफ आपका जाएगा। यानी कि अगर जिन बच्चों का टेंथ में 85 या फिर उससे ऊपर आया हुआ है उन लोगों को ही यहाँ पर बुलाया जाता है रैली के लिए, और जो बाकी लड़कियाँ फॉर्म भरी है उनका कोई बुलाया नहीं जाता, उनको एक डायरेक्टली ईमेल आता है जिसमें बोल दिया जाता है कि वो जो है रिजेक्ट क्वालिफाई नहीं कर पाई, रिजेक्ट हो गई है। तो यहाँ पर आपको अगर जिन बच्चों का सत्तर से कम है उनका फॉर्म भरना कह सकते हैं बिल्कुल कोई काम का नहीं है, फिर भी आप फॉर्म ज़रूर से भरें क्योंकि फॉर्म भरना बिल्कुल फ्री है। अगर फ्यूचर में आपका Cut-Off कम गया, यानी कि अगर मान लीजिए सत्तर चला गया तो आपको अफसोस हो सकता है, लेकिन ऐसा होगा नहीं। लेकिन फिर भी आप फॉर्म भर दें क्योंकि फॉर्म भरना बिल्कुल फ्री है, एक भी पैसा आपसे नहीं लिया जाएगा। लेकिन मेरी आ, मेरी राय यही है कि जिन आ, लोगों का यहाँ पर अस्सी से नीचे है उनका यहाँ पर सिलेक्शन होने का चांसेस बिल्कुल आ, बोले तो 99% नहीं है। तो आप अपना ब्रेन का यूज़ कर सकते हैं, आप पिछले साल के जो एनालिसिस है उसे देख सकते हैं Cut-Off का, साथ ही साथ आप फॉर्म भर सकते हैं। भरना आपके लिए ज़रूरी भी है क्योंकि अगर आप आ, सोचें तो आप भरना ज़रूर चाहिए, फ्री है। और उसके अलावा जो भी जानकारी होगा मैं आपको प्रोवाइड करता रहूँगा। डिस्क्रिप्शन में आ, बहुत सारे लिंक्स दिया हुआ, आप उसे फॉलो कर लें। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर आप अपना नंबर भेज सकते हैं। और इसीलिए चैनल को SUBSCRIBE जरूर से कर लें। जय हिंद।